नमस्कार मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है आज बनाएंगे आलू परवल की सब्जी आलू परवल की सब्जी बनाने के लिए धाइसो ग्रम परवल लिए है इसे धोके टुपरों में काट लिए धाइसो ग्रम आलू इसे उवाल के काट लिए है एक बड़ा प्याज कटा हुआ दो तिन हरी मेच लासुन का पेस्ट अध्रक का पेस्ट दो तजपतक फुरन में डालने के लिए मसाला में लेंगे एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच लाल मेच पाउडर एक चमच धनिया पा पानी आवे सकता अनुसा डालेंगे तो इसे आप बनाना शुरू करते हैं कराही गरम हो गए है आप इसमें तेल डालेंगे तेल गरम हो गए है सबसे पहले हम परवल को फ्राइ करेंगे अब इसमें एक चुट की हल्दी और एक चुट की नमक ढालके इसे तीन-चार मिनट के लिए फ्राइ करेंगे अब इसे चला लेंगे इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून देंगे गोल्डन ब्राउन हो गए है अब इसे निकाल लेंगे इसी तरह आलू को भी डाल के तिन-चार मिनट के लिए फ्राइ करेंगे इसी तेल में आलू को डाल देंगे और आलू में भी एक चुट की हल्दी एक चुट की नमक डाल के इसे तीन-चार मिनट के लिए फ्राइ करेंगे अब इसे चला लेंगे इसे भी गुल्डेन ब्राउन होने तक भूल लेंगे गुल्डेन ब्राउन हो गई है अब इसे निकाल लेंगे अब इसमें तेल डालके प्याज को भूनेंगे पहले जीरा डालेंगे तस पत्ता डालेंगे हरी मिर्च डालेंगे और फोरन को जलने देंगे जीरा जल गई है अब इसमें प्याज डालेंगे प्याज को गुलावी होने तक भून लेंगे अब इसमें लासुन और अध्रक का पेष्ट डाल के भूनेंगे लासुन का पेष्ट अध्रक का पेष्ट अब इसमें चला लेंगे अब मसालोग पो भी डाल देंगे हल्दी पाउडर एक चमाच हल्लाल मेच हम अपने स्वात का नुशा डालेंगे धनिया पाउडर एक चमाच जीरा पाउडर एक चमाच आधी छोटी चमाच काली मेर्च अब इसे भून लेंगे अच्छी तरह से मसाला अच्छी तरह से भून गए है अब इसमें परवाल अलो को डाल के दो मिनट और भुराई करेंगे अब इसमें नमक डाल देंगे नमक स्वात का नुसा डालेंगे अब इसे चला लेंगे मसाला अच्छी तरह से भून गई है अब इसमें पानी डाल देंगे अब इसे चला के ढख देंगे साथ से आठ मिनट तक इसे पकने देंगे चेक कर लेते हैं अब इसमें गरम मसाला डालेंगे गरम मसाला ऑप्सनल है पसंद हो तो डाले नहीं तो ना भी डाल सकते हैं अब इसे दो मिनट और पकने देंगे दो मिनट हो गया है सबजी बन के तयार है अब गैस बन कर देंगे और सर्व करने के लिए इसे निकाल लेंगे सर्वा करने के लिए आलू परवल की सबजी बन के तयार है और मेरे चाइनल को सब्सक्राइब करने न भूले